Hey guys welcome to MyOnlineCA मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं ISO 27001 certification process के बारे में। जी हाँ, इसके पहले मैंने आईएसओ के ऊपर दो वीडियो बनाए थे, अगर आप लोगों ने नहीं देखे 9001 और डिफरेंस क्या होता है एक IF ISO एक नॉन IF ISO के अंदर, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आपको ISO 27001 की अगर रिक्वायरमेंट है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक ऐप के लिंक दे दूंगा जो कि हमारे द्वारा ऑपरेटेड है, तो वहाँ पे आपको बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर आपका ISO 27001 Certification मिल जाएगा। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर ISO 27001 certificate आखिर चाहिए किसको होता है और इसका क्या मतलब होता है। तो देखिए, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्ड है, मतलब बेसिकली जो आईएसओ है, उसने यहाँ पे ISO 27001 की शुरुआत यहाँ पे इसलिए की थी ताकि जो भी इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम है उसके ऊपर यहाँ पे जोर दिया जा सके। अब आप लोग थोड़े से कंफ्यूज होंगे कि ये इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम आखिर होता क्या है। तो देखिए गाइस, अब मैं आपको कुछ एग्जांपल दूंगा जिससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ISO 27001 की यहाँ पे नीड या रिक्वायरमेंट क्यों है। तो देखिए, जितनी भी IT companies होती है वो अपना जो सभी जो डेटा है वो अपने क्लाउड कंप्यूटिंग या कहीं ना कहीं सर्वर के ऊपर रखती है। तो गाइस इंडिया के अंदर जितनी भी IT companies है, अगर मान लीजिए वो सॉफ्टवेयर एज ए सर्विसेज है या मान लीजिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है, बैंक्स है, इन सभी को यहाँ पे ISO 27001 की रिक्वायरमेंट पड़ती है। जैसे अगर मैं फिनटेक कंपनीज की बात करूं या इंश्योरेंस कंपनी की बात करूं तो वो अपने जितने भी क्लाइंट का जो डेटा होता है वो ऑब्वियसली यहाँ पे सर्वर पे रखते हैं। उसके बाद में अगर मैं स्मॉल लेवल IT companies की बात करूं, जैसे उसके अंदर होस्टिंग कंपनीज हो गई, सास कंपनीज हो गई जो software as a services provide करती है, कोई IT service provider company हो गई, वेबसाइट डेवलपमेंट कंपनीज हो गई, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनीज हो गई। तो गाइस ये जितनी भी कंपनियां है वो सारी की सारी यहाँ पे क्लाउड कंप्यूटिंग या फिर सर्वर के ऊपर वर्क करती है और इसके साथ में इनका जो भी क्लाइंट का डेटा है या फिर एम्प्लॉयज का जो डेटा है वो उनके कंप्यूटर सिस्टम या फिर किसी सर्वर के ऊपर पड़ा हुआ होता है। इवन गाइस अगर मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के डिपार्टमेंट्स की भी बात करूं, जो IT के डिपार्टमेंट्स है वो सब भी यहाँ पे ISO 27001 यहाँ पे लेके रखते हैं। इवन हमारा जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है वो भी यहाँ पे ISO 27001 यहाँ पे सर्टिफाइड। सो गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं यहाँ पे ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का ISO जो है 27001 सर्टिफिकेट है। इसके साथ में गाइस इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ में चाहे कोई भी छोटी से छोटी या बड़ी से बड़ी जो IT sector के अंदर कंपनीज है, फॉर एन एग्जांपल अगर मैं जोहो की बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी साइट के ऊपर भी आपको 27001 मिल जाएगा। सो गाइस अब आपको समझ में आ गया होगा कि ISO जो 27001 है, जितनी भी हमारे इंडिया के अंदर या बाहर कहीं पे भी IT जितनी कंपनीज है सारी की सारी, या जो भी कंपनीज जो अपने डेटा को यहाँ पे अपने सर्वर्स या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर रखती है, तो उन सभी को यहाँ पे ISO 27001 की रिक्वायरमेंट रहती है। सो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर इस सर्टिफिकेट का यहाँ पे बेनिफिट क्या है। तो देखिए, एक तो आपके जितने भी क्लाइंट होंगे उनका सभी का ट्रस्ट इंक्रीज होगा, क्योंकि उनका क्लाइंट का जो भी डेटा होगा आपके सर्वर के ऊपर, अगर आपने ISO 27001 ले रखा है तो आपको अपने क्लाइंट को यहाँ पे दिखा सकते हैं कि हम लोगों ने यहाँ पे कौन कौन से प्रिकॉशंस ले रखे हैं। उसके साथ में गाइस जितनी भी हैकिंग या फिर साइबर जो थ्रेट होते हैं या फिर डेटा ब्रीचिंग होती है, उन सभी के अंदर यह आपको हेल्पफुल करता है और अल्टीमेटली ये आपके बिजनेस को इंक्रीज करता है। सो गाइस अब बात करते हैं कि जब भी ISO 27001 certification prepare किया जाता है तो उसके अंदर क्या क्या चीज़ें यहाँ पे ध्यान में रखी जाती है। तो देखिए, एक मैं नॉर्मल वे के अंदर बात करूँ तो जैसे आपके फिजिकल सिक्योरिटी कंट्रोल्स हो गए, फॉर एन एग्जाम्पल आपने एंट्रेंस के ऊपर बायोमेट्रिक सिस्टम लगा रखा है, सीसीटीवी लगा रखा है, नहीं लगा रखा, उसकी एक डिजिटल एंट्री हो रही है, आपके जो भी एम्प्लॉयज आ रहे हैं या विजिटर्स आ रहे हैं। उसके बाद में आपकी जो भी नेटवर्किंग है, जो भी सारे कंप्यूटर एक दूसरे से कनेक्ट है, वो कितना सिक्योर है। प्लस आपने यहाँ पे साइबर थ्रेट के लिए यहाँ पे क्या क्या प्रिकॉशंस ले रखे हैं। उसके बाद में आपके जो एम्प्लॉयज के कंप्यूटर्स है उसके अंदर जो भी सॉफ्टवेयर्स है, मान लीजिए कोई भी उल्टा सीधा कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं कर पाएगा आपकी परमिशन के बिना, तो ये सारे सिक्योरिटी मेजरमेंट यहाँ पे ध्यान में रखे जाते हैं। इसके साथ में कई बार एनडी एग्रीमेंट्स होते हैं, मान लीजिए आपके जो क्लाइंट है, आपके जो भी सॉफ्टवेयर आप प्रिपेयर करवा रहे हैं अपने एम्प्लॉयज के साथ में, तो वहां पे आपको कई बार एनडीए एग्रीमेंट भी यहाँ पे साइन करवाना पड़ेगा। इसके साथ में गाइस आपका जो है असेस मैनेजमेंट भी होता है, जैसे आप अपने एम्प्लॉयज को जो है अपना लैपटॉप्स वगैरह देते हैं तो उसके अंदर कोई भी पेन ड्राइव के अंदर डाल के कहीं डेटा जो है कोई बाहर तो लेके नहीं जा रहा, तो उसके जो यूजर आईडी पासवर्ड हो गए, तो उन सभी के बारे में भी आपको प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे। उसके साथ में गाइस आपकी ऑर्गेनाइजेशन की जो भी एक्सेस कंट्रोल है, जो भी पॉलिसी है, पासवर्ड है, वो सारी एकदम क्लियर होनी चाहिए। सो गाइस बात करते हैं कि आईएसओ जो सर्टिफिकेट होते हैं 27001 वो कितने टाइप के होते हैं, तो नॉर्मली ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है आपका नॉन IF, एक होता है IF certificate. तो देखिए मैं आपको सैंपल दिखा देता हूं, जैसे आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, ये एक तरह से एक नॉन IF certificate है। तो गाइस नॉन IF और IF के लिए मैंने एक ऑलरेडी पूरा सेपरेट डेडिकेट वीडियो बना रखा है, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो अगर आपको डिटेल में अगर जानना है कि क्या होता है तो वो वीडियो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मेरे पास एक IF का सर्टिफिकेट भी है 27001 का। तो इस टाइप की जो है आपको दोनों सर्टिफिकेट यहाँ पे मार्केट के अंदर मिल जाते हैं। अब बात करता हूँ गाइस डॉक्यूमेंट की क्या रिक्वायरमेंट पड़ती है जब भी आप Certification के लिए अप्लाई करते हैं, तो इसमें आपके बिजनेस रजिस्ट्रेशन प्रूफ्स हो गए, जैसे आपका सर्टिफिकेट इनकॉर्पोरेशन हो गया, जीएसटी वगैरह हो गया, उसके अलावा लेटर हेड क्लाइंट के इनवॉइसेस हो गए, आपकी जो IT policy है उसके फ्रेमवर्क्स वगैरह हो गए। सो गाइस अगर मैं इसकी मार्केट प्राइस की बात करूँ कि Certification आप किसी भी एजेंसी के थ्रू अगर अप्लाई करते हैं तो क्या आपकी कॉस्टिंग आएगी, तो गाइस अगर आप नॉन IF certification के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी 1.5 के से 4 के तक यहाँ पे कॉस्ट आती है। वहीं पे अगर मान लीजिए एक IF body के थ्रू अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी 3.5 के टू 8 के के अराउंड आपको मार्केट यहाँ पे प्राइसिंग जो है रेंज मिल जाएगी। तो गाइस अब बात करते हैं अल्टीमेटली अगर आप एक IT company चला रहे हैं और खुद का एक Certification ISO 27001 apply करना चाहते हैं, तो गाइस मैं आपको लोगों को फ्रैंकली बताना चाहूंगा, यहाँ पे कोई भी ऐसी पर्टिकुलर कोई भी गवर्नमेंट वेबसाइट नहीं है या कॉमन वेबसाइट नहीं है जिसके ऊपर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको हमेशा एक नॉन IF या फिर एक IF agency को हायर करना पड़ता है और वही आपको ISO 27001 certification issue करके देते हैं। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.